तो भैया इंटरनेट पर छा चुका है केवल एक ही नाम, वो है RCB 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 क्योंकि 16 सालों में जो नहीं हुआ वो smriti mandhana एंड कंपनी ने आज करके दिखा दिया है। अब डब्ल्यूपीएल के दूसरे सीजन में ही RCB की वुमेन्स टीम ने ट्रॉफी उठा ली है। मेंस टीम भी लाइक कैसे हुआ, कैसे किया, हमें भी बताओ, ऐसा कुछ चल रहा है, तमाम सारे मीम्स बन रहे हैं। तो खबर यही है कि भैया RCB ने यहाँ पर ट्रॉफी उठा ली है। अभी तक हर बार कहते थे Ee Sala Cup Namde, Ee Sala Cup Namde, और इस साल RCB ने वाकई कप जो है वो उठा लिया है। फाइनल था delhi capitals के साथ Women's Premier League का, और यहाँ पर smriti mandhana एंड कंपनी ने जो है वो 113 रनों पे समेट दिया delhi capitals को। एक बार को तो ऐसा लग रहा था कि delhi capitals आसानी से जीत जाएगी। अगर उनके पावर प्ले को देखा जाए तो पावर प्ले में 6 ओवर में बिना कोई विकेट खोए delhi capitals ने 61 रन बनाए थे, लेकिन उसके बाद आई स्पिनर्स की आंधी। shreyanka patil, सोफी, सोफी मोलिन्यू और आशा शोभना, इन सभी ने मिलकर के डीसी के बैटर्स को RCB के सामने घुटने टेकने पे मजबूर कर दिया। वहीं दूसरी तरफ जब चेस की बारी आई तो smriti mandhana एंड sophie devine दोनों ने मिलकर के काफ़ी बढ़िया सधी हुई शुरुआत की। RCB ने पावर प्ले में I guess कुछ 25-25 रन बनाए थे और वो भी कोई बिना विकेट खोए। एक टाइम लेकिन ऐसा भी आया था जब लग रहा था कि भाई ये स्कोर जो छोटा सा दिख रहा है ये पहाड़ जैसा हो जाएगा, यानी कि रनो बॉल वाली सिस्टम हो चुकी थी। लेकिन कहते हैं ना कि जो उसमें होश नहीं खोना है, वही RCB ने किया और आसानी से धीमा विकेट था, गेंद फंस करके आ रही थी, उसका जो भी था सब कुछ देखते हुए RCB ने बढ़िया रन चेस किया और अंत में जाकर के कहते हैं कि जहां मैटर बड़े होते हैं वहां ellyse perry खड़ी होती हैं, वो वाला हाल कुछ हुआ। और यहां पर अंत में ellyse perry ने बढ़िया पारी खेली और ellyse perry का साथ निभाया, ellyse perry का साथ निभाया richa ghosh ने, और richa ghosh के बल्ले से यहाँ पर निकले हैं विजयी रन। तो richa ghosh और ellyse perry, smriti mandhana, कहें कि 11 के 11 खिलाड़ियों ने मिलकर के बनाया है RCB को चैंपियन। तो भैया RCB वालों आपको बधाई। और अरुंधति रेड्डी वो गेंद फेंक रही थी, वहां पर richa ghosh ने विजयी चौका मारा। इसी के साथ RCB जो है वो बन गई है सीजन 2 की चैंपियन और RCB फ्रेंचाइज के लिए उनके कैबिनेट में ये पहली ट्रॉफी आ रही। तो RCB are the champions of WPL, WPL season 2। यही थी बात। और हालांकि हाईलाइट वीडियो आपको अभी थोड़ी देर के बाद चैनल पे देखने को मिल जाएगा कि कैसे कैसे क्या क्या घटित हुआ है। तो वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और अपने दर्शकों, अपने फ्रेंड्स के साथ जो है हमारे दर्शक लोग शेयर करिएगा।